Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin. Welcome back to the channel the Investrology. So guys, कल है अक्टूबर का first working day and check करते हैं कि कौन से stocks हम लोगों को अच्छा रिटर्न दे सकते हैं अकॉर्डिंग टू द एनालिसिस। इसके अलावा MARKET में क्या और अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल रही है, क्या MARKET ट्वेंटी थाउजेंड तक दोबारा जा सकता है Nifty या MARKET में एक गिरावट आ सकती है, वो एक बार टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर चेक करते हैं। अब ये जो भी हम लोग एनालिसिस करेंगे, इस एनालिसिस को ज़रूर ध्यान से समझेगा बिकॉज मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। इसके अलावा जो तीन stocks मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ, इस पे पर्सनली मैंने एक स्टॉक पे ऑलरेडी इन्वेस्ट करा हुआ है, दो stocks मैं मंडे को कल के trading सेशन पे डेफिनेटली बाय करूंगा। कुछ लेवल्स देख के जो मैं आप लोगों को खुद भी बताऊंगा और क्या चीज़ देख के मैं उन्हें बाय कर रहा हूँ वो भी मैं आपको बताऊंगा। सो मेक श्योर ये तीनों intraday नहीं है, तीनों स्विंग trading stocks हैं और अच्छे रिटर्न्स देने की कैपेसिटीज रखते हैं according to the fundamental and mix of a technical analysis as well. So एक बार चेक करेंगे और देखेंगे कि इनमें क्या मोमेंटम मिल सकता है। सो मेक श्योर पूरी वीडियो अच्छे से देखिएगा। ओपन इंटरेस्ट का डाटा भी एक बार ज़रूर चेक करेंगे फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की एक्सपायरी के लिए। चलते हैं अपने trading सेटअप की तरफ। सो हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहले एक बार Nifty को स्टडी कर लेते हैं। अगर टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें ना, तो एक यहाँ पर एक कैंडल स्टिक स्ट्रक्चर बना हुआ है जो कि पास्ट में बहुत कम बना हुआ है, बट देखने को मिला है तो हमें एक पैटर्न आइडेंटिफाई होते हुए देखने को मिल रहा है कि क्या हो सकता है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि एक बियरिश कैंडल है जिसने अपनी प्रीवियस कैंडल को बिल्कुल इनगल्फ करके रखा हुआ है। अब आप चेक कर सकते हैं कि जो प्रीवियस कैंडल है वो ऑटोमेटिकली एक इनसाइड कैंडल बन जाएगी एक बियरिश कैंडल के लिए। अब नेक्स्ट डे यानी कि लास्ट वर्किंग डे पे अगर आप चेक करोगे तो, तो वहाँ पर भी एक इनसाइड कैंडल बनी हुई है। हम इनसाइड कैंडल के हाई और लो दोनों को मान के चल रहे हैं कि वो भी ऊपर और नीचे ब्रेक नहीं होना चाहिए। सो एग्जैक्टली इस बियरिश कैंडल के नीचे साइड में एग्जैक्टली ये भी एक इनसाइड कैंडल है, ये भी एक इनसाइड कैंडल है। तो बहुत कम जगह बने हुए हैं, अभी मैंने ज़्यादा पीछे नहीं गया हूँ, एक डेढ़ साल ही पीछे गया हूँ। एंड जब भी ये देखने को मिला है हमें एक चीज़ तो ज़रूर पता चली है कि मेजॉरिटी ऑफ द टाइम अगर वो, अ, एक रीटेस्ट भी लेके आ रहा है एक प्रीवियस हाई ब्रेक करने के बाद, तो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम ये अपर लेवल की तरफ ही ब्रेकआउट देता है और लोअर लेवल की तरफ ब्रेकआउट नहीं देता, और वो फॉल्स ब्रेकडाउन भी नहीं देता है। ये नहीं कि ये लेवल को ब्रेक करेगा उसके बाद तुरंत ऊपर चले जाएगा, वो फॉल्स ब्रेकडाउन भी नहीं देता। तो मैंने ये दोनों चीज़ें चेक करी है। बट ऐसा हुआ है कि अगर रीटेस्ट करने आया और अगर ये लेवल ब्रेक हुआ है तो प्रीवियस स्विंग लोस तक भी MARKET डेफिनेटली गया है। सो दैट मीन्स कि ये जो लेवल है ये एक जोन, एक साइडवेज जोन हो सकता है, इसके ऊपर या इसके नीचे हम लोगों को एक कंफर्मेशन ऑफ ट्रेंड देखने को मिल सकता है। चलिए एक बार और, अ, डेप्ट एनालिसिस के लिए वन आवर टाइम फ्रेम पे चलते हैं।
On a one hour time frame आप देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली देखिए एक प्रीवियस हाई तो बना हुआ है, एक स्विंग लो ये क्रिएट हो रखा है एंड मार्केट ने अभी एक पुल बैक दिया है जस्ट, ठीक है। अब इस पुल बैक पे ये जो पर्टिकुलर लेवल है ना, ये ये वाला जो जोन है जहाँ पर एक अच्छी मोमेंटम हमें देखने को मिली थी जिसने इस प्रीवियस लो को ब्रेक करा था और इस मोमेंटम ने एक प्रीवियस स्विंग हाई को भी ब्रेक करा था। आफ्टर दैट क्या हुआ, मार्केट नीचे आई, इसने इस लेवल के दोबारा लो को ब्रेक करा, ठीक है, एक कंटिन्यूअस लोअर लो क्रिएट करा और जिसने पहले एक हायर हाई क्रिएट करा था। आफ्टर दैट ट्रेंड दोबारा एक lower low sorry lower high पे कन्वर्ट हो गया। So that means lower low and lower high दोबारा ट्रेंड कंटिन्यू हो गया। ये एक बियरिश साइन है। अब हमें क्या देखना है कि अगर ये वाला लेवल दैट इज 19,550 का लेवल अगर ये ब्रेक हो जाता है on thirty minutes fifteen minutes time frame, so एक क्लियर शॉर्ट पोजीशन हमें बना लेनी है। उसके बाद हमें इस कैंडल के लो का कहीं पर भी लो वो का ब्रेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमें एक शॉर्ट पोजीशन बना लेनी है बिकॉज ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा डेफिनेटली मार्केट के अंदर। बिकॉज एक ब्रेकडाउन आया अच्छी कैंडल के साथ और नेक्स्ट कैंडल ने ही उसे पूरा का पूरा कवर अप कर लिया और आफ्टर दैट एक बड़ी मोमेंटम एक गैप अप के साथ हमें एक अगले दिन खुलने को देखने को मिली थी। तो ये चीज़ हमें ज़रूर चेक करनी है, ठीक है। सो 19,550 पे आप एक अलर्ट ऑटोमेटिकली लगा के रख लो अगर आप लोग ट्रेडिंग व्यू पे हो। ये लेवल का ब्रेकडाउन होता है तो there is a higher probability और चांस कि यहाँ से मार्केट नीचे फॉल कर सकती है। फर्स्ट टारगेट हम लोग यहाँ से 100 पॉइंट्स का फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं और अगर उसे भी ब्रेक करती है तो हमारे प्रीवियस स्विंग हाइस हमें डेफिनेटली देखने को मिल सकते हैं, that approximately around closer to 19,300 rupees के लेवल भी, ठीक है। तो ज़रूर इसको चेक करिएगा। आफ्टर दैट अगर मार्केट ऊपर जाती है और एक इसी लेवल से आसपास से इस ट्रेंड को कंटिन्यू करती है on a higher side, so that means कि यहाँ पर मल्टीपल ट्रैप trading हुई है एंड मार्केट अब अगर डिप भी देती है तो वो डिप हमारे लिए एक बाय जोन बन सकता है, ठीक है। तो हमें इतनी चीज़ पता चल गई, इसके नीचे हमें शॉर्ट करना है, एग्जैक्टली इस लेवल के बिल्कुल क्लोजर है। सो अगर यहाँ पर एक रिवर्सल भी आता है ना तो भी आपको ट्रेड नहीं लेना, रिमेंबर दैट. अगर इस लेवल पे आता है, बिल्कुल इसके पास तक आता है और यहाँ पर आपको फाइव टेन फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे दिखता है एक रिवर्सल आ रहा है, आपको उस रिवर्सल पे साथ नहीं जाना। हम नहीं चाहते कि मार्केट अब 19,580 के नीचे भी जाए। अगर 19,580 के नीचे भी जाता है तो there is a higher probability कि ब्रेक का ब्रेकडाउन के चांसेस और खुल जाएंगे, बिकॉज जितनी बार ये क्लोजर आएगा उतनी बार ज़्यादा सेलिंग प्रेशर आ सकता है, ज़्यादा सेलर्स एक्टिव हो सकते हैं, कॉल राइटर्स एक्टिव हो सकते हैं और वो मार्केट को नीचे पुश डाउन करने की कोशिश कर सकते हैं। सो इस चीज़ को ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। हम लोग ज़्यादातर कोशिश यही करेंगे कि बाय की स्ट्रैटेजी फॉलो करें, बट अगर नीचे जाने की कोशिश करता है तो we'll ignore the buying setup, ठीक है। बाय ऑन डिप्स बिल्कुल भी नहीं करेंगे, रिमेंबर दैट. एक बार ओपन इंटरेस्ट का डाटा चेक कर लेते हैं क्या कह रहा है।
सो ओपन इंटरेस्ट का डाटा, uh, 19,550 पे ही हाईएस्ट पुट राइटर्स एक्टिव हैं, ऑलमोस्ट 20 लाख के कॉन्ट्रैक्ट्स एक्टिव हैं और कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशन को अनवाइंड कर लिया है। सो ये बहुत अच्छा, uh, संकेत है, मतलब जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग समझ सकते हैं कि 19,550 और 19,600 के लेवल्स अभी एक स्ट्रॉन्ग होल्ड दे सकते हैं। अगर इसका मैं मीडियन लूँ तो 19,575 टू 19,580 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है, उसके नीचे बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अगर हम लोग दूर की बात करें तो 19,750 तो 19,800 पे कॉल राइटर्स अभी भी एक्टिव हैं, पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन अनवाइंड नहीं करी है। दैट मीन्स कि अपर लिमिट खुली हुई है, लोअर लिमिट का डाउन साइड बहुत ज़्यादा कम है। सो बाइंग की पोजीशन हम लोग डेफिनेटली लेकर चल सकते हैं, ठीक है। But buy on dips please अभी भी कह रहा हूँ, बाय करने की कोशिश मत करना। अ, एक बार banknifty को चेक कर लेते हैं on a 1 hour time frame, ठीक है। Okay, let me just remove these drawings. चलिए एक बार 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, इसमें ना हमें क्लियर इंडिकेशन मिल जाएगा। ओके, सो ना on a clear indic-, uh, let's wait, let's wait. Weekly time frame, daily time frame पे हम लोगों को एक आई थिंक पैटर्न देखने को मिला था, या फिर 2 आवर्स टाइम फ्रेम पे एक पैटर्न देखने को मिला था। यस, सो यहाँ पर हम लोगों को ना एक पैटर्न देखने को मिला था। Let me just draw this pattern for you. Exactly 88 इस लेवल पे ये जो कैंडल की मोमेंटम आई थी ना, इस कैंडल पे हम लोगों को एक बुलिश साइफर पैटर्न देखने को मिला था, जिसके टारगेट्स हम लोग इस लेवल्स तक के एक्सपेक्ट कर रहे थे। बट आफ्टर दैट अब ब्रेकडाउन अकर्स, इसने इस पर्टिकुलर पैटर्न के लो को ब्रेक करा with the rejection and the market started to go up. So ये पैटर्न का उसी समय ब्रेकडाउन हो गया था। मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि इस पैटर्न ये चल रहा है या नहीं चल रहा, तो उसका मैंने आप लोगों को आंसर दे दिया था, ठीक है, दे दिया है। अब एक बार चलते हैं ना 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे। On a 15 minutes time frame पे, uh, एग्जैक्टली सेम चीज़, uh, हैपेंड, आप चेक कर सकते हो। Market is creating lower lows and lower highs, it created a very good, uh, higher low and market इसके ऊपर भी जाके क्लोज कर सकती थी, बट इन्होंने क्लोज नहीं करा। But there is a good thing कि मार्केट इस लेवल के ऊपर भी सस्टेन नहीं कर रही थी, बट इस यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी हुई है। उसके बाद एक फॉल आया है, that doesn't mean because एक प्रॉफिट बुकिंग या सेलिंग आ सकती है। मंथली भी खत्म हो रहा था और फ्राइडे भी था, तो there might be a chance कि ये एक प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। इसको हम लोग इग्नोर करके चलेंगे, इस फॉल को हम लोग एज अ सीरियस लेकर, लेकर नहीं चल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये मंथ के एंड में जनरली हम लोगों ने देखा गया है कि इस तरीके का आता है, बट मार्केट एक कंटिन्यूस रैली को परफॉर्म करती है, whether it's on a down side और ऑन अ लॉन्ग साइड, ठीक है, तो हम इसको इग्नोर करके चल सकते हैं। अब मार्केट के अंदर इस banknifty में एक बहुत अच्छा सपोर्ट था, that is nine forty four thousand five hundred, forty four thousand four eighty rupees का। ये लेवल जब तक सस्टेन करता है तब तक इस लेवल के ऊपर हम लोग बाइंग अपॉर्चुनिटीज banknifty के अंदर डेफिनेटली बना के रख सकते हैं, ठीक है।
banknifty को मैं ये नहीं कह रहा एक स्ट्रॉन्ग है, बट banknifty अपने सपोर्ट्स को ब्रेक नहीं कर रही है, रेदर देन Nifty ने कुछ सपोर्ट्स को ब्रेक करे हैं जो लग नहीं रहा था करेगी, तो वो लेवल banknifty ने अभी होल्ड करके रखा हुआ है। सो banknifty साइडवेज ज़्यादा काम कर रहा है, तो अगर एक मोमेंटम अपसाइड की तरफ आती है तो banknifty परफॉर्म अच्छा कर सकता है, मोमेंटम ज़्यादा दे सकता है एज कंपेयर टू Nifty. ये चीज़ भी हम लोग चेक ज़रूर कर सकते हैं। सो banknifty भी करंट लेवल्स पे अभी अच्छे लेवल पे है, बट हम लोग कल वॉच करेंगे मार्केट ओपन होते ही, तो वहाँ पर मैं अपडेट्स आप लोगों को ऑटोमेटिकली दे दूंगा। If I buy a call option और a put option in the market, I will update you on my Telegram channel that I always do. So आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाके ज्वाइन ज़रूर कर सकते हैं। एक बार banknifty का वीकली एनालिसिस का ओपन इंटरेस्ट डाटा देख लेते हैं। तो 44,300 से लेके 44,500 तक 4 October के एक्सपायरी पे, वीकली एक्सपायरी पे call writers have exited their positions, unwind करी है पोजीशंस 44,500 एंड 44,400 के आसपास। हैवी पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन बनाई है, एक्टिव करी है। कॉल राइटर्स भी स्ट्रांग है, मतलब आगे भी पोजीशंस है तो पीछे भी है, ऊपर जाने में भी खतरा है तो नीचे जाने में भी खतरा है, ठीक है, बोथ तरफ से फाइट आ रही है, तो ये चीज़ हमें चेक करनी है। अगर मार्केट banknifty ऊपर जाने की कोशिश करती है और सस्टेनेबिलिटी ऊपर जाती है तो कॉल राइटर्स के बीच में एक मोमेंटम क्या जो है वो और कम हो सकता है और वो कॉल्स अनवाइंडिंग ज़्यादा हो सकती हैं, तो वो हमारे लिए प्रेफरेंस बढ़िया हो सकता है। ये हम लोग कैसे चेक कर सकते हैं? Multi time frame open strike price पे चेक कर सकते हैं, जो हमें हर 5 मिनट की मोमेंटम देता है हर स्ट्राइक प्राइस के ओपन इंटरेस्ट पे। तो इसके थ्रू हम लोग चेक कर सकते हैं कि अगर banknifty आगे ऊपर की तरफ जा रहा है तो जो आग, ऊपर के कॉल राइटर्स हैं, ऊपर की स्ट्राइक प्राइस के कॉल राइटर्स हैं, क्या वो डिक्लाइन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और जो पास के एट द मनी के जो पुट राइटर्स हैं और जो उससे ऊपर का एक आउट ऑफ द मनी का, अ, पुट राइटर है, क्या वो हल्के हल्के बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है, ये चीज़ हम लोग चेक करते हैं, फिर हम अपनी एंट्री लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको मैं हल्के हल्के भी सिखा भी दूंगा। सो ये थे मार्केट के अंदर के एनालिसिस। अब बात करते हैं सबसे पहले स्टॉक्स की। So our first stock is Granules. Granules India मैं डेफिनेटली लॉन्ग के लिए सोच रहा हूँ एंड, uh, बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला है on a monthly time frame. First of all monthly time frame के अंदर आप चेक कर सकते हो एक बहुत अच्छा bearish, uh, sorry bullish flag and pole pattern इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर बना है और आप चेक कर सकते हो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ये तीन साढ़े तीन साल से कंसोलिडेशन जोन के अंदर है, इस लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है और अब इस पर्टिकुलर कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट देने जा रहा है ये 360 के ऊपर। ऑलमोस्ट ब्रेकआउट आ चुका है अगर हम लोग डेली टाइम फ्रेम या वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे, बट मेरे हिसाब से 350 टू 360 एक रेंज मान के चलते हैं, बट एक ब्रेकआउट डेफिनेटली आ चुका है।
बट क्या simple technical point of view से मैं यहाँ पर बाय कर लूँ, because I am gonna buy this stock for a very good target. अगर मैं आप लोगों को टारगेट्स बताता हूँ ना इस पर्टिकुलर स्टॉक के, सो लेट मी शो यू। देखिए इस कैंडल से एक बड़ी मोमेंटम आना स्टार्ट हुई है, ठीक है। सो मैंने एक volume market profile, uh, sorry Fibonacci extension का यूज़ करा है एंड, uh, जो मैं टारगेट एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ दैट इज 500 रुपीज़ के, दैट इज ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट अगर मैं लेकर भी चलता हूँ so that should be around 45% का टारगेट। सो ये मेरा एक स्विंग ट्रेड है, not as a short term trade मैं नहीं कह रहा, एज अ स्विंग ट्रेड कह रहा हूँ, जो कि मैं तीन साढ़े तीन चार महीने तक होल्ड करने वाला हूँ। अब अगर मैं इतने टाइम के लिए होल्ड कर रहा हूँ तो सिर्फ टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं काम नहीं चला सकता, I have to see the other things as well, ठीक है। सो मैंने स्क्रीनर पे गया, मैंने यहाँ पर Granules डालूंगा, पर्टिकुलर स्टॉक का नाम, और मैं एंटर कर दूंगा। सो यहाँ पर Granules ओपन आके, ओपन होके आ चुका है। सबसे पहले आप इंडस्ट्री का प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखिए कि कितना महंगा है ये। मम्मा इंडस्ट्री का पी थर्टी है, उसके अकॉर्डिंग स्टॉक 19 पे काम कर रहा है, which is good, which is very good, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम लोग चेक करते हैं पीई रेशियो, यहाँ पर अगर आप लोग चेक करोगे पीई रेशियो ग्राफ देखने को मिलेगा। ये पीई रेशियो ग्राफ क्या है, ये जो लाइन है ये पीई है और जो ग्राफ है वो ईपीएस बता रही है, ठीक है, कि अर्निंग्स भी बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है पर्टिकुलर स्टॉक की, जैसे जैसे वो स्टॉक महंगा होते जा रहा है, दोनों साथ में जा रही है, विच इज गुड। बट अगर एक गिर रही है एक बढ़ रही है तो वो अच्छी बात नहीं है। सो आप देख सकते हैं ईपीएस 21 है, पीई 15 है। अब हम लोग ऊपर जा रहे हैं, पीई बढ़ रहा है, ईपीएस सस्टेन है, बट हल्का सा गिरा भी है, 21 से 18 आया है। सो वो एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है, बट लेट्स इग्नोर दैट, ठीक है, फॉर अ मोमेंट। इसके अलावा P price to book value पे रेशियो पे आते हैं तो आप मीडियन देख सकते हैं 3 है। तो जब भी 3 के ऊपर ये जाता है, अगर 3 के नीचे चल रहा है और अगर 3 के ऊपर जाता है, so there might be a chance कि ये पर्टिकुलर स्टॉक एक मोमेंटम दे सकता है, ठीक है, एक मोमेंटम ये पर्टिकुलर स्टॉक दे सकता है। सो अभी ये अंडर 3 के काम कर रहा है, एज यू कैन चेक। अगर ये 3 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो there might be a chance कि ये पर्टिकुलर स्टॉक अच्छा कर सकता है, तो इसको हम ज़रूर चेक करेंगे। इसके अलावा पीई रेशियो में हमने एक चीज़ और चेक करी है, आप चेक कर सकते हो कि पीई यहाँ पर एक बार हाई था सेवेंथ अक्टूबर 2022 पे, 20, अ, के पीई 21 के पीई पे था। उसके बाद क्या हुआ मार्केट पे, पहले हम लोग ये चेक करते हैं, जब पीई 20 या 21 पे था तो Granules ने कैसा परफॉर्म करा, ये चीज़ चेक करनी है, ठीक है। तो अक्टूबर 2022 पे चलते हैं, ये लेवल है। अक्टूबर 2022 पे एग्जैक्टली अपने हाई पे था और आफ्टर दैट एक फॉल आया है, आफ्टर दैट एक फॉल आया और फॉल ने एंड कहाँ पर करा, मार्च पे, मार्च 2023 पे। अ, ये रहा मार्च, मार्च अपने एग्जैक्टली लोस पे आया और वहां पर जाके इसने अपने लोस को कंफर्म करा एंड फिर एक मार्केट ने स्ट्रक्चर ऊपर की तरफ लिया, ठीक है। कोई बात नहीं, एक बार और पीछे जाते हैं इन लेवल्स पे।
जनवरी 2021 पे, फेब मान के चलते हैं बिकॉज ये 2022 है जैन का, तो फेब 2021 पे क्या हुआ? Let's go to Feb 2021। ये एक प्राइस है, फॉल आया है as you can check here. So हम यहाँ चीज़ देख रहे हैं कि जब भी 20 के पास आता है तो जनरली अगर ये पर्टिकुलर Granules हाई लेवल पे होता है तो एक वहाँ पर फॉल आ जाता है, वो एक सर्टेन शॉर्ट टर्म हाई बन जाता है, एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस बन जाता है। तो वो चीज़ चेक करनी है कि ये क्या इस बार भी ऐसा होगा। देखिए जनरली मैं नहीं कह रहा कि ऐसा हुआ है तो हो सकता है, अगर हम लोग और पीछे जाते तो ऐसा हुआ भी नहीं होगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, देखिए 20 एग्जैक्टली 20 के पास आके दोबारा सेलिंग आया, 20 के पास आके दोबारा सेलिंग आया, फिर से 20 के पास आके दोबारा सेलिंग आया। बट एक बार जब 20 के ऊपर ब्रेक करा है, यहाँ पर 21, 22 गया, तो एक बड़ी मोमेंटम रैली भी दी है इस पर्टिकुलर स्टॉक ने। तो अगर पी रेशियो ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट करता है तो एक मोमेंटम रैली भी आ सकती है, तो इसका हमें ज़रूर चेक करना है, ठीक है। I hope you got this point. Stock अच्छा काम कर रहा है। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को इसके ये दिखाऊं शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो सितंबर 2022 पे एफ आई की होल्डिंग थी 26.31%, अब हो चुकी है 21%। एफ आई ने अपनी होल्डिंग्स को कम कर लिया है, ठीक है। बट डी आई आई का अगर आप चेक करोगे तो 0.15% थी, जो कि ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 6.68% हो चुकी है guys, which is very good. ये चीज़ आप चेक कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है एंड ज़रूर इस चीज़ को आप पढ़ना। अब बात करते हैं यार सेकेंड स्टॉक की, दैट इज VISAKA। VISAKA इंडस्ट्रीज को आप चेक करिएगा एंड ये पर्टिकुलर स्टॉक भी मैं बाय करने के बारे में सोच रहा हूँ और आई पर्सनली थिंक कि कल नहीं तो परसों तक ये मेरे लेवल्स पे आ जाएगा जिस पे मैं बाय कर सकता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि एक बहुत अच्छी रैली दी है और इसका ऑल टाइम हाई ऑलमोस्ट 175 या 173 के आसपास है and it created a very good resistance at this level, ठीक है। एक बहुत बढ़िया रैली दी थी इसने, ऑलमोस्ट 20 से 170 तक गया था, एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर ये रिटर्न दिया था इसने। आफ्टर दैट अब यहाँ पर ये एक कंसोलिडेशन फॉर्म पे है। Let's use Fibonacci retracement. When I use Fibonacci retracement तो uh, यहाँ पर मुझे एक चीज़ पता चली, just give me a second, या किस एग्जैक्टली ये 61% से फॉल करा, अगली कैंडल ने ऊपर मोमेंटम दे दी, which is a very good sign. After that ये ऊपर की तरफ कंसोलिडेट कर रहा है। अब आप चेक कर सकते हो कि ये जो 50 का लेवल है वो दैट कम्स अराउंड 95.5, अभी ट्रेड कर रहा है 91.5, यानी कि 4 रुपये और ऊपर। But I will not wait for that particular level. I will start accumulating this stock bit, uh, around after 93 level cross. So जैसे ही 93 या 92.8 का लेवल क्रॉस होता है, I'll start accumulating this stock with not a very, uh, long huge quantity, but 20 शेयर ले लिए, 50 शेयर ले लिए, 100 शेयर ले लिए, फिर 95 क्रॉस करा तो 400 शेयर ले लिए, ऐसे ऐसे करके मैं एक्यूमुलेट करता रहूँगा स्टॉक पे। एक बहुत अच्छा bullish lag and pole pattern बना है, अपने अच्छे लेवल्स पे है। अगर इसके ऊपर निकलता है 96 के ऊपर तो एक बड़ा मोमेंटम दे सकता है स्टॉक। VISAKA को भी एक बार चेक करके देखें क्या बता रही है स्टॉक। ओके, VISAKA पे हम लोग आ चुके हैं। Let's first understand the PE ratio. So PE ratio में same EPS is falling and PE ratio is moving higher. Let's use the 10, but यहाँ पर आप चेक कर सकते हो इसके ऊपर पीई रेशियो बहुत टाइम से नहीं गया, 2018 से इसके ऊपर पीई रेशियो नहीं गया है। तो लेट्स साइड लाइन इसको थोड़े टाइम के लिए कर देते हैं। बट मीडियन वैल्यू जो है पीबी रेशियो की दैट इज 1 और एग्जैक्टली 1 के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसको एक साल होने वाला है, ठीक है। और अब एक साल से ही यहाँ पर अगर आप चेक करोगे ना, ये कंसोलिडेशन जोन में भी है। आप यहाँ देखिए इस लेवल से ये कंसोलिडेशन जोन में भी एक साल से, और अगर इसने अब इसके ऊपर मोमेंटम करना स्टार्ट करा और यहाँ पर एक ब्रेकआउट आया तो एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है, ठीक है। प्राइस टू बुक रेशियो भी बहुत अच्छा है, बुक वैल्यू से 1 टाइम्स ही कर रहा है, विच इज़ वेरी गुड। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर चेक करोगे कि इसका holding pattern, share holding pattern, so promoters are also bullish. 2020 में 44.50% का स्टेक था जो इंक्रीज होके 48.42 हो चुका है। एफ आई इसका 1.29 था जो बढ़ के डबल से भी ऊपर हो चुका है, 3.22% स्टेक। डी आई आई इसका 0.03 था जो कि बढ़ के 0.67 हो चुका है, which is very very good, ठीक है। परसेंटेज वाइज देखोगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। सो आई थिंक ये स्टॉक अच्छा काम कर रहा है। और ये चलिए हम क्वार्टरली बात कर रहे हैं, हम क्वार्टर टू क्वार्टर किस तरीके का इंक्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। सो आई थिंक बढ़िया स्टॉक है, अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है, वॉच दिस स्टॉक, और बेटर रिटर्न्स दे सकता है। ये कितने रिटर्न परसेंट का रिटर्न्स दे सकता है? अगर मैं प्रीवियस आइज देखूँ 75% का return. Last stock is BECTORFOODS. Already I told you कि मैंने बाय कर ही रखा है ऑटोमेटिकली आप लोगों से पहले, मतलब ऑलमोस्ट हज़ार रुपये में मैंने इसे खरीदा हुआ है and I am waiting for the 1200 और 1300 रुपीज़ के target in this particular stock. ASM के अंदर है, आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, स्टेज 1 एएसएम के अंदर है। बहुत लोग बाय भी नहीं कर सकते, कर पाते हैं, कुछ ब्रोकर्स हैं जो बाय नहीं करने को आपको दे पाते हैं, कुछ जो ब्रोकर्स हैं वो दे देते हैं, जीरो एंजल ब्रोकिंग दे देता है, अगर नहीं देता है तो आप, आप वहाँ पर डाल सकते हैं, वो आप लोगों को बोल देगा कि आप बाय कर लो, ठीक है। बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया इसने भी bullish flag and pole pattern के अंदर। तीनों सेम स्टॉक्स मैंने bullish flag and pole pattern के बताए हैं, तो आप डेफिनेटली इन लोगों को रिमेंबर रख सकते हैं, ठीक है। अभी एएसएम के अंदर है तो इसके अंदर मैंने क्वांटिटीज कम रखी हुई है। जैसे ही एएसएम से बाहर जाएगा, स्टेज 1 पे है, तो there is a higher chance कि ये बाहर जा सकता है। अगर बाहर जाता है तो I will enter more quantities अगर मुझे इन्हीं लेवल्स के आसपास मिलता है तो, ठीक है। नहीं जाता तो quantities I have low, stop loss hit होता है, I will exit my position.
ठीक है। So I am waiting for this particular target. Let's hope कि ये तीनों स्टॉक्स अच्छा रिटर्न दे पाएँ। एंड इसके अलावा जो भी मेरे पास मार्जिन होगा उसके through I will just do the intraday और one two two days trading system platform plus option उसके अंदर ही है। सो आई थिंक ये थी मेरी एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया। Please do your own research in these stocks. शायद मैं कुछ ऐसी चीज़ मिस भी कर सकता हूँ इन तीन स्टॉक्स के अंदर जो बहुत ज़्यादा बैड हो कंडीशन के लिए, और मार्क ये पर्टिकुलर स्टॉक्स में बहुत बड़ी फॉल भी आ सकती है। तो पहले चेक करना फिर अपनी एनालिसिस करना, बिकॉज मैं अपना पैसा लगा रहा हूँ तो मैं अपना लॉस झेल सकता हूँ। आप मेरे रिकमेंडेशन के थ्रू लोगे तो वहाँ पर आपके नुकसान हो जाएंगे, तो वहाँ पर जिम्मेदारी आपकी होगी क्योंकि आपने मेरी सुनी है। मेरी आप सुनो और अपनी खुद की एनालिसिस करो, दोनों साथ में क्लब होती है तो जाके आप अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर सकते हो। इसके अलावा मैंने ना आज अपनी यूट्यूब वीडियो पे एक चैनल में आपको बताता हूँ, डिजिटल ब्लॉगर करके हैं, मैं शायद उनका भी नाम भूल गया, मैंने नाम पढ़ा था। वो ना फिनफ्लुएंसर्स के ऊपर कुछ बात बता रहे हैं। उन्होंने आज एक रीसेंट वीडियो अपलोड करी है, ठीक है, बिल्कुल अभी रिटेल ट्रेडर्स और फिनफ्लुएंसर करके एक टाइटल होगा, आ डिजिटल ब्लॉगर चैनल है, जाके तुरंत उस वीडियो को देखिए, तुरंत जाइए उस वीडियो को देखिए, बिकॉज वहाँ पर news channels, e magazines, e newspapers, CNBC से लेके सारी चीज़ों के बारे में बात करी गई है। और वहाँ पर आपको एक्चुअली में उन्होंने अलर्ट करा गया है कि कैसे परफॉर्म करना है, कैसे यूट्यूबर्स की बात आपको नहीं सुननी है, कैसे सोशल मीडिया की बात नहीं सुननी है। उन्होंने सुनने से मना नहीं करा, उन्होंने बोला कि अगर सुन रहे हो तो वो चीज़ जो आप सुन रहे हो वो खुद भी एप्लीकेबल करो, ये नहीं कि सुन के आप अंधा विश्वास करके आप ट्रेड ले रहे हो, सीधा सीधा बाय और सेल बाय और सेल कर रहे हो, वो गलती मत करो, ठीक है। क्योंकि एक दिन अगर सेबी ने रूल कर दिया कि ये सब बंद करना है, तब आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा कि आप हमसे टिप्स भी ले पाओ या आप हमारे स्टॉक रिकमेंडेशंस देख पाओ या आप हमारे थ्री स्टॉक्स देख पाओ। तब आप क्या करोगे? मार्केट छोड़ के चले जाओगे। तब आप रैंडमली कोई भी स्टॉक्स बाय करके लॉसेस कर लोगे और अपनी पूरी कैपिटल वैनिश कर लोगे। तो ये चीज़ समझने की कोशिश करो, जो जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ एजुकेशनल पर्पज से बता रहा हूँ, उसको वैसे ही लो, समझो क्या बता रहा हूँ क्या नहीं बता रहा हूँ और उसे इंप्लीमेंट करो। कोई चीज़ का डाउट आता है एनालिसिस से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ तो मैं वो सॉल्व भी कर पाऊँ आपके, ठीक है। So have a good day guys, very good evening, bye bye.